नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं live cities. मेरा नाम अभिषेक है। ये मेडल आप देख सकते हैं किस तरीके से ट्रॉफी और मेडल है, ये नीलू ने जीते हैं और इनकी प्रतिभा ऐसी है कि कितने सारे मेडल है देख सकते हैं। यहाँ तक कि खेल सम्मान, राष्ट्रीय स्तर पर खेल सम्मान भी मिला हुआ है और इसके बावजूद अभी सरकारी मदद की आस में है, सरकारी मदद नहीं मिल रही है, जिससे काफ़ी परेशानी है क्योंकि आर्थिक कमज़ोर हैं, आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं। इस ऐसे में सरकार से चाहती है कि उन्हें आर्थिक मदद मिले। हम बातचीत करें किस तरीके से शुरुआत की गई थी, कैसे दौड़े?
बस बाईस मार्च को बाल दिवस हुआ था, उसमें सर लोग हमको बोले कि तुम रनिंग में भाग लो। रनिंग में भाग लिए थे, उसमें फर्स्ट आए थे। तो सर लोग बोले कि मतलब तुम रनिंग कर सकती हो और करो, इस इससे बहुत फ़ायदा मिलता है। पढ़ना ही सब कुछ नहीं होता है, खेलना भी बहुत कुछ होता है। हम सोचे कि ठीक है, ऐसे भी पढ़ने में उतना मन नहीं लगता था, तो गेम गेम के प्रति आए, गेम में खेले और गेम हम को बहुत अच्छा लगा। उस समय से मतलब रनिंग करते थे और मतलब इतने मेडल आए तो हमको बहुत अच्छा लगता था। बड़े बड़े लोग हमको मेडल देते थे, आशीर्वाद देते थे कि तुम बहुत कुछ कर सकती हो। फिर उसके वजह से पटना गए, वहाँ के पंकज ज्योति सर हैं, वो बोले, वो हमको देखे, मेरे प्रतिभा को देखे, वो हमको बोले कि तुम रग्बी खेल सकती हो। और रग्बी में लेके हमको गए, जिस समय बॉल भी हमको पकड़ना नहीं आता था तो नेशनल खेलने के लिए भेजे थे हमको। वहाँ पे प्लेस तो नहीं लगा था, बस वहाँ से हम लोग लौट के आए थे। फिर उतना मेहनत किए थे, उस टाइम पापा भी थे तो मेहनत करने में जगह जगह जाने में परेशानी नहीं होती थी। अभी पापा नहीं है तो बहुत परेशानी होती है जाने में। उसके बाद उड़ीसा गए खेलने, वहाँ पे सेकेंड प्लेस आया था और मदुरई में थर्ड प्लेस आया। उसके बाद बिहार सरकार की तरफ से खेल सम्मान के तौर पे ग्यारह हज़ार रुपया का पुरस्कार भी मिला था। बस उसके अलावा कहीं से और कोई सहायता नहीं मिला। इसके वजह से मतलब अभी थोड़ा सा बहुत कमज़ोरी हो रहा है कि खेल में इतना कंपटीशन बढ़ गया है कि मतलब खेल में हम नहीं जा सकते हैं उसमें, और नहीं कर उतना नहीं हो रहा है जो कर पाएँ। और खेल में, हाँ, खेल में जगह नहीं मिल पा रहा है अभी।
आर्थिक मदद चाहिए,
अगर प्रैक्टिस नहीं होगा तो खेल में जगह लेना भी बहुत मुश्किल है।
आर्थिक मदद चाहिए।
जी, सरकार से यही अपील है कि मतलब हम पे विश्वास करके हमको सहायता करे और
सरकार से क्या अपील रहेगी?
करे जो हम मतलब देश के लिए खेल सके और नेशनल नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे खेल सके।
देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, सरकारी मदद मिले।
हाँ जी।
तो आपने सुना कि इन्होंने क्या कुछ कहा, इतने सारे मेडल हैं। इन्होंने साफ साफ कहा कि हम चाहती हैं कि देश स्तर और राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मैं मेडल जीत सकूं और देश के लिए नाम रोशन कर सकूं। ऐसे में सरकारी मदद की आस है, सरकार मदद करे ताकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेल सके। तो बने रहिए live cities के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, Facebook पेज को लाइक करिए।